वेल्कम तू आर आईटी आर आईटी वीद्यों में आपका हार्दिक स्वागत है यहां पर हम सिमोट सेटप की जानकारी राप्त करेंगे सिमोट सेटप को बायो सेटप की नाम से भी जाना जाता है सिमोट सेटप की द्वारा हम कंप्योंटर की प्रारंभिक जानकारीों की शूचना ऑपरेटिंग सिस्टम को देते हैं जिससे वो हमारे सिस्टम में मौजूद हार्टवेयर को भली भातियों सम्फुर्ता सूप्यों कर सके सिस्टम में मौझूद हाड़वेर्स जैसे रैम आदी की चेकिंग भी कर ली जाती है जिससे OS को चलाने में कोई समश्या ना हो बायो सेट अप को हम सिस्टम को स्टार्ट होने की समय ही डेल की या एक टेन या एक टू की को फ्रेश करके ओपन कर सकते हैं इसके ओपन होने पर पहली स्क्रीन में हमें में एड़वांस सेकूर्टी बूट तथा एग्जिट आदी जैसे ऑप्षन दिखाई पड़ते हैं में आप्षन के द्वारा आप अपने सिस्टम की डेट टाइम आदिस शीट कर सकते हैं साथ ही इससे आप अपने कंप्यूटर में लगी ड्राइब की जानकारी जैसे सिस्टम के साथ उनका टैज्ट होना आदिस उने शीट कर सकते हैं इससे प्राइमरी मास्टर्स लैब, सेकेंडरी मास्टर्स लैब, एटेज्ड डिवीडी ड्राइब ये वहाँ ड्राइब की जानकारी मिल जाएगी कंप्यूटर चलने के लिए इनका मौजूद होना अवश्यक होता है एडवांस ऑप्शन में आप आप आउन बोर्ड इन्ब्यूल्ट हार्डवेर्स के कंट्रोलर्स को इनेबल और डिशिवल कर सकते हैं सिकूर्टी ऑप्शन में आप बायोश में जाने हैं तो पास्पर्ट सेटिंग होती है इसके बाद सिस्टम को पुलने के लिए पास्पर्ट देनी के आउशकता होती है तभी यह ओन हो पाएगा यदि आप पास्पर्ट भूल जाते हैं तो फिर इस पास्पर्ट को तोड़ना पड़ेगा इसके लिए मदर बोर्ट पर बैटरी के पास लगे सिमोश किलियर जमफर का परियोग करना होता है या फिर आप सिमोश बैटरी को ही 2-4 मिनट के लिए निकाल कर पुनह लगा दे ऐसा करते समय सिस्टम को स्विच ओफ होना चाहिए साथ ही सिस्टम का पावर केवल को में से भी हटा लेना चाहिए जहां तक लैप्टॉप की बैटरी निकाल कर पास्वर्ड ब्रेक करने की बात है तो इसे निकाल पाना आशान नहीं होगा ऐसे में आप किसी भी थर्ड पार्टी सॉप्ट्वेर का परियोग कर सकते हैं ये सॉप्ट्वेर इंटरनेट पर उपलब होते हैं बायोष में बूट सिक्वेंस का ओप्षन एक जरूरी ओप्षन से है इसकी सहता से आप कम्प्यूटर के बूट ओडर को शेट कर सकते हैं यदि किसी कारणों से बायोष शेटिंग के बाद आप सिस्टम काम न करे तो शेट अप के सबसे नीचे डिटोट डेफॉल्ड शेटिंग का ओप्षन होता है इसे क्लिक करने से बायोष की पुरानी फैक्ट शेटिंग पर पहुच जाता है और आपके द्वारा कोई भी गलत दिया हुआ शेटिंग हट जाता है जिससे आपके कम्प्यूटर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा धन्यवाद